So hi, this is me Deepak here and today we will discuss about some covered call strategy and उसके एडजस्टमेंट्स के बारे में। तो अभी बेसिक बेसिक से देखते हैं कि covered call क्या है, then we will discuss about adjustment. जो मेन पार्ट है वो Adjustment है, उस पर हम ज़्यादा टाइम एक्सपेंड करेंगे एंड covered call के बेसिक से लेके सारा कुछ देखते हैं एंड ऑप्शन स्ट्रैटेजीज के ऊपर सारा कुछ हम देखते हैं, ठीक है। So let's go and see that कि बेसिक सेटअप्स क्या है इनके, covered call होते क्या है, ठीक है। Covered call बेसिकली क्या है ना कि मैं फ्यूचर के साथ आपको करके एग्जांपल की तरफ मैं दिखाना चाहता हूँ। जैसे कि सपोज कि Nifty की अभी जो ट्रेडिंग चल रही है वो आपको फिफ्टीन थाउजेंड सॉरी मैं फोर्टीन थाउजेंड नाइन एटी के आसपास ऐसा कुछ चल रहा है, ठीक है। बेसिक्स हम क्या करेंगे कि Nifty का एक फ्यूचर बाई करेंगे जो कि लेट से आपको फिफ्टीन थाउजेंड समथिंग के आसपास में मिल गया। इसकी इस इस ऐसे करने से क्या है कि मार्केट अगर अप साइड गई तो हमारे लिए बेनिफिट है, ठीक है। दूसरा सिनेरियो, अगर मार्केट डाउन साइड गई तो हमारे लिए बहुत ही बड़ा नेगेटिव है। सो इस वाले नेगेटिव एरिया को हम क्या करेंगे, कवर्ड करने की कोशिश करेंगे and that we will covered from the क्या, call ऑप्शंस, ठीक है, ऐसे करेंगे, ठीक है। सो इसमें call ऑप्शंस में क्या ना कि सेल करेंगे हम। सो बेसिक सेटअप क्या है कि हमने फ्यूचर को लॉन्ग किया एंड उसके साथ call को सेल किया। जो फ्यूचर है उसको कवर्ड करने के लिए हम call को ऑप्शन को सेल कर दिया। सो बेसिक सेटअप्स ये है। So now it's become like कि अगर 15,000 का हमने Nifty के फ्यूचर को बाई किया यहाँ पे, ठीक है ना, इसके साथ हम क्या करते हैं 15,300, ठीक है, कितने 300 पॉइंट दूर जाके हम क्या करते हैं एक call को सेल कर देते हैं एट द रेट ऑफ क्या, लेट्स सी दैट कि वन फिफ्टी रुपीज़ में आपको मिल गया। सो नाउ हमारा जो बेसिक सेटअप है, जो बेसिक covered call है वो क्रिएट हो गया, ठीक है। हमने क्या किया, फ्यूचर बाई किया, उसके साथ 15,300 call को बाई कर लिया। ये पूरा बेसिक बेसिक सा सेटअप है, ये covered call कहते हैं इसे हम, ठीक है। But the thing is that कि ऐसा नहीं है कि हमें कभी भी प्ले कर लेना है, किसी भी सिनेरियो में कर लेना है, ठीक है ना, जब मन किया तो कर लिया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसके कुछ सरकमस्टांसेस हैं, इसके कुछ मतलब सिनेरियो है, कुछ एनालिसिस है, उस बेस्ड को लेके हम करेंगे। अगर ऐसा करते हैं तो हमारा प्रोबेबिलिटी क्या है वो it will be get increase. So that's why हमें सारा कुछ देख के चलना है। सो, देखते हैं प्रोबेबिलिटी नंबर वन क्या था कि हम इसे किस सिनेरियो में बाई करना है, ठीक है। हमने क्या बोला कि अभी कि चलो ठीक है, Nifty Nifty fourteen thousand nine eighty के आसपास जो एग्जाम्पल मिल गया वो चल रहा है। बट हम एक चीज़ यहाँ देखेंगे ना, बेस्ड ऑन द डेटा के हिसाब से हमारा सपोर्ट लेवल क्या आ रहा है। मैंने ठीक है, मैंने दिस एंड दैट करके सारा कुछ एनालिसिस किया एंड मुझे लगा कि 14,800 एक ऐसा लेवल है जहाँ पे Nifty यहाँ से नीचे जाना थोड़ा सा मुश्किल का काम है एंड ये सपोर्ट वाला लेवल ऐसा हो सकता है हमारे लिए। सो, वो जो डेटा है आप कहाँ कहाँ से ले सकते हैं, टेक्निकल एनालिसिस से। कौन सी डेटा कि 15,800 एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट है, इसके नीचे जाने का प्रोबेबिलिटी बहुत कम है। तो वो डेटा आप कहाँ से ले सकते हैं, टेक्निकल एनालिसिस लेके। इसके अंदर क्या है, आप आर एस I indicator, ठीक है, R S I indicator use कर सकते हैं, बॉलिंजर बैंड यूज कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे ऐसे करके इंडिकेटर्स हैं, वो सारा कुछ इंडिकेटर यूज करके आप टेक्निकल एनालिसिस यूज करके आपको पता चलेगा कि हाँ ठीक है, सपोर्ट वाला जोन कौन सा है। एक तो यहाँ से, ठीक है। दूसरा जो डेटा आप ले सकते हैं वो क्या है, ओपन इंटरेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। वहाँ से मैक्सिमम ओपन इंटरेस्ट आपको एक थोड़ा बहुत आइडिया लग जाता है कि चलो ठीक है, मार्केट इस वाले जोन में रहने की मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। कुछ आप वॉल्यूम के साइड से ले सकते हैं, वॉल्यूम से एनालिसिस करके ले सकते हैं, ठीक है, एम्प्लॉयड वॉलेटिलिटी वॉलेटिलिटी के हिसाब से ले सकते हैं। ऐसे ऐसे एनालिसिस करने के बाद फाइनली आपके पास एक रेंज निकला क्या कि 14,000 एक ऐसा रेंज है जहाँ पे Nifty को ब्रेक करने का थोड़ा सा प्रोबेबिलिटी कम है। सो अब हमारा ये रेंज निकल गया, ठीक है ना। तो अब हम क्या करेंगे, 14,800 का वेट करेंगे एंड जिस दिन की 14,800 आ गया we will start क्या covered call शुरू करेंगे यहाँ से प्ले करने के लिए। सो ये कुछ सिनेरियो था, ऐसे एनालिसिस करके हम ऐसा ऐसा ट्रेड कर सकते हैं। दूसरा एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ, ठीक है। अब आप एक चीज़ और ये सोचेंगे कि चलो ठीक है यार, 14,800 आएगा या नहीं आएगा पता नहीं है मुझे मार्केट का, अगर नहीं आया तो ये मुझे अपॉर्चुनिटी मिस हो जाएगा, मैं 14,800 पे मैं प्ले नहीं कर पाऊँगा। तो उसके लिए हल्का फुल्का बेनिफिट लेने के लिए आप क्या कर सकते हैं ना, 14,800 और 14,700 इसका आपको, ठीक है, क्या बना सकते हैं, डेबिट मतलब सॉरी क्रेडिट स्प्रेड बना सकते हैं, जहाँ पे आपको कुछ थर्टी रुपीज़ या फिर ट्वेंटी रुपीज़ ऐसा कुछ आपको डेबिट यहाँ पे मिल जाएगा। सो, ये करने से क्या है ना कि अगर मार्केट सच में फोर्टी मतलब एनालिसिस करने के बाद सारा कुछ गलत भी हो गया एंड फोर्टीन थाउजेंड नहीं भी आया तो आपको अपॉर्चुनिटी मिस नहीं होगा, एटलीस्ट आपको थोड़ा बहुत प्रॉफिट यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। मैं कहना क्या चाहता है कि मगर फोर्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड नहीं आया तो इसके आसपास में हम क्या करेंगे, क्रेडिट स्प्रेड बनाएंगे, ठीक है। वहाँ से कुछ क्रेडिट लेने के चक्कर में पड़ेंगे, तीस बीस पच्चीस जो भी मिले, थर्टी ट्वेंटी फाइव ऐसा जो भी कुछ भी मिले, लेके वो शांत रहेंगे। जिस दिन आ गया उस दिन covered call स्टार्ट करेंगे, जिस दिन नहीं आया then हम इस प्रॉफिट को एंजॉय करेंगे, ठीक है। तो ये अपॉर्चुनिटी लेने का है, ऐसा लेने के लिए मैं ऐसा कुछ बोल रहा हूँ, ठीक है। अदरवाइज आप ये नहीं भी कर सकते हैं, बट ये it's all depend on you कि आप किस तरीके का रिस्क लें। इसमें भी रिस्क नहीं है, जो क्रेडिट स्प्रेड है इसमें बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं है, थोड़ा बहुत आप रिस्क लेके ऐसे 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 मतलब अपॉर्चुनिटी का आप बेनिफिट ले सकते हैं, ठीक है। सो कवर्ड में बेसिक क्या था, covered call को प्ले करने के लिए ये सारा कुछ डेटा, एक सपोर्ट, बेस्ट सपोर्ट आपको होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, जिसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा हाई होनी चाहिए। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, 14,800 से नीचे गिरने का प्रोबेबिलिटी बहुत कम होना चाहिए, ठीक है। Let's say कि 40% होना चाहिए, 40% होना चाहिए, मतलब आपको ऐसा लगता है कि इससे नीचे जाने का थोड़ा सा मुश्किल का काम है, then then आप प्ले करें, ठीक है। तो मेन मेन जो सबसे बड़ा चीज़ है वो क्या है, सपोर्ट है। सपोर्ट सपोर्ट लेवल ढूंढना है, वहाँ मिल जाए तो ठीक है, और अगर नहीं मिलता है, आपका सपोर्ट लेवल बहुत ही ज़्यादा दूर है, तो आप ऐसा कुछ स्ट्रैटेजी प्ले कर सकते हैं, इसका बेनिफिट ले सकते हैं। So when to play the covered call, this is the whole thing that I am wanting to share यार।
सेकंड पॉइंट जो आता है वो ग्रीक मैनेजमेंट है कि ग्रीक को इसमें covered call में कैसे मैनेज करना है अपन, ठीक है। वो भी एक एग्जांपल लेके देखते हैं कि ग्रीक मैनेज एक्चुअल में हम कैसे करेंगे, ठीक है। Let's see, अभी हमने एग्जांपल क्या लिया था, 14,980 के आसपास अभी NIFTY चल रही है, ठीक है। एक सेकंड मेरा बैट इधर उधर है। सो ये इस हिसाब से NIFTY यहाँ पे चल रही है। हमने क्या किया, NIFTY का फ्यूचर लिया at the rate of 15,000, ठीक है। इसमें हमने क्या किया, बाई कर लिया, ठीक है। एंड इसको कवर करने के लिए हमने क्या किया, कॉल को सेल कर दिया। कितने पे, at the rate of let's see कितने कितने वाले स्ट्राइक को, 15,300, ठीक है। एट द रेट ऑफ क्या, वन फिफ्टी रुपीज़ देख लेते हैं, ऐसा कुछ। सो, अब हमारा नेट नेट पोजीशन क्या हो गया, हमारा NIFTY फ्यूचर बाई है एंड covered call को हमने सेल किया। This is the net position, this is the net net covered call, ठीक है। बट इसके ग्रीक मैनेजमेंट क्या है वो एक बार देखते हैं। अभी क्या है कि इसकी डेल्टा की वैल्यू क्या हो गई, वन प्लस हमने बाई किया है फ्यूचर की, तो फ्यूचर की डेल्टा की वैल्यू वन रहती है, सो बाई किया तो प्लस वन, बट हमने क्या है ना कॉल को सेल कर दिया यहाँ पे, तो इसकी वैल्यू जो है वो नेगेटिव में होगी, ठीक है। सो लेट्स सी that कि इनका इनका जो वैल्यू है वो 0.40 है, ठीक है, एंड ये नेगेटिव में है। सो नेट नेट जो हमारा डेल्टा आ गया, नेट नेट डेल्टा आ गया वो प्लस सिक्सटी हो गया। इसका मीनिंग क्या होता है, ये सिक्सटी डेल्टा का मीनिंग क्या होता है, जीरो पॉइंट सिक्स जीरो, ठीक है। इसका मीनिंग क्या होता है, अगर मार्केट यहाँ से फर्दर अगर अपसाइड मतलब हंड्रेड पॉइंट अपसाइड की तरफ गई तो हमें क्या होगा, सिक्सटी रुपीज़ का बेनिफिट होगा। This is the whole point of a net delta, ठीक है। एंड अगर मार्केट यहाँ से हंड्रेड पॉइंट डाउन साइड की तरफ गई तो मुझे सिक्सटी रुपीज़ का लॉस होगा। This is the net net thing of a delta, ठीक है। सो नेट नेट डेल्टा हमारा पोर्टफोलियो क्या है कि सिक्सटी पॉइंट का here and there है, मतलब सिक्सटी पॉइंट के हिसाब से हमारा पोर्टफोलियो काम करेगा। सो ग्रीक के हिसाब से हमने डेल्टा क्या अपने अपने पोर्टफोलियो का डेल्टा क्या रखा, जीरो पॉइंट सिक्स जीरो, ठीक है। दूसरा जो पार्ट आता है वो थीटा। थीटा को कैसे मैनेज करना है, इसको कैसे देखना है। आपने जो कॉल को सेल किया वन फिफ्टी रुपीज़, अगर मार्केट यहाँ पे नहीं आई, ठीक है ना, and market let's see that कि फिफ्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड के आसपास में चल रही है एंड इसके आसपास में मार्केट है। अगर मार्केट फिफ्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड या टू फिफ्टी के आसपास आके एक्सपायरी में, मतलब थ्री हंड्रेड को क्रॉस नहीं की, तो ऐसे कंडीशन में क्या होगा, वन फिफ्टी का जो आपने कॉल को सेल किया ना वो जीरो होगा, मतलब जीरो होना शुरू करना। तो इसमें पर डे एक मेल्टिंग है, मेल्टिंग मतलब कि पर डे ये डिके हो रहा है, यहाँ से एक पार्ट डिके हो रहा है, ठीक है, चाहे वो दो तीन चार, जैसे जैसे एक्सपायरी आएगी ये इसमें डिके पार्ट और बढ़ता जाएगा। Let's see कि आपको थीटा की वैल्यू फोर पॉइंट है। फोर पॉइंट मतलब क्या, कहने का मतलब क्या है कि पर डे फोर पॉइंट का रिडक्शन होगा इस वाले प्रीमियम में, वन फिफ्टी वाले प्रीमियम में। So that is exact point that I am wanting to tell here. So अब हमारा ग्रीक के हिसाब से मैं क्या बताना चाह रहा था कि हमारा जो पोर्टफोलियो है वो 60 का डेल्टा है, 0.60 का डेल्टा है, थीटा का बेनिफिट 4 पॉइंट है। सो थीटा पॉजिटिव है हमारे लिए, पर डे हमने सेल किया वो आपको बेनिफिट मिलेगी। सो ये आपको कुछ Greeks था, ठीक है, जिसका मैनेजमेंट है। दूसरा चीज़, ग्रीक को भी, Greeks को भी कैसे मैनेज करना वो देखते हैं। जैसे आपको लगता है कि कॉन्फिडेंस है, सारा डाटा एनालिसिस करने के बाद आपको लगा कि मार्केट यहाँ से अपसाइड होने का चांस क्या है, 70% है, या फिर आपको थोड़ा और कॉन्फिडेंस लगता है और आपको लगता है कि नहीं 80% ऐसा लगता है, या फिर आपको लगता है नहीं नहीं मार्केट यहाँ से अपसाइड ही जाने का चांस मैक्सिमम मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी यहाँ से है। सो बेस्ड ऑन that आप डेल्टा की वैल्यू यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। आपको सेवन परसेंट, सेवेंटी परसेंट ऐसा लगता है कि मार्केट ऊपर जाएगा, तो आप क्या करें, यहाँ पे थोड़ा सा डेल्टा और ज़्यादा रखें। जैसे कि मैं यहाँ पे जो सेल कर रहा था ना 0.40, ठीक है, आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं 0.50 का डेल्टा ले सकते हैं। आपको लगता नहीं मार्केट ऊपर ही जाएगा थोड़ा सा और थोड़ा सा और डेल्टा नीचे ले सकते हैं आप। आपको लगता है एकदम नहीं मार्केट किसी भी कंडीशन में ऊपर जाएगा ये वो करने के बाद, तो आप डेल्टा की वैल्यू थोड़ा सा और कम कर सकते हैं, ठीक है। तो based on your analysis, based on your confidence आप डेल्टा की वैल्यू रख सकते हैं और उस फ्यूचर को आप यहाँ पे कवर्ड कर पाएंगे। So it's all depend on you कि आपका सिनेरियो कैसा है, मैनेजमेंट कैसा है, बेस्ड ऑन that आप डेल्टा की वैल्यू यहाँ पे डिसाइड करें। सो ये सारा कुछ ग्रीक मैनेजमेंट था, ग्रीक कैसे किस हिसाब से लेना है, थीटा किस हिसाब से बेनिफिट कर रहा है, वो सारा कुछ हमने अभी डिस्कस किया यहाँ पे। Let's see जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है वो एडजस्टमेंट्स कैसे करना है ऐसे वाले ट्रेड में, ठीक है। सो हम यहाँ पे तीन सिनेरियो की बात करेंगे। मार्केट अप जाएगा तो क्या करना है, मार्केट डाउन जाएगा तो क्या करना है, मार्केट साइडवेज रहेगा तो क्या करना है, ठीक है। तो एटलीस्ट दो ऐसे सिनेरियो हैं जो हमारे फेवर में है, वो क्या, एक तो अपसाइड और दूसरा साइडवेज। ऐसे कंडीशन में अगर मार्केट 100 पॉइंट जिस दिन ट्रेड डाला 100 पॉइंट अपसाइड की तरफ गया तो ऑटोमेटिकली आपके ट्रेड में प्रॉफिट होना शुरू हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि हमने 60 का डेल्टा पॉजिटिव रखा था तो 60 रुपीज़ ऑटोमेटिक आपको प्रॉफिट हो सकती है। Then आप यहाँ से एग्जिट करके प्रॉफिट बुक करके यहाँ से निकल सकते हैं। सेकंड जो है वो साइडवेज है। साइड, साइडवेज वाली कंडीशन में क्या है ना कि मार्केट थोड़ा सा ऊपर और नीचे जा रही है। ऐसे होने से क्या है ना कि आपने जो 15,300 का जो कॉल आपने सेल किया है उसकी कुछ थीटा की वैल्यू थी जो 4 रुपीज़ थी। सो यहाँ पे रोज 4 रुपीज़ डीके का फ़ायदा हो रहा है आपको, ठीक है। तो ऐसे कंडीशन में भी आपको बेनिफिट है। बट जो तीसरा इंपॉर्टेंट कंडीशंस है वो डाउन साइड फॉल में हम क्या करेंगे, ऐसे सिचुएशंस में अपने आप को कैसे हैंडल करेंगे, that is the main point जो अपन डिस्कस करेंगे यहाँ पे। सो यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट हम यूज करेंगे, ठीक है, रोल डाउन। वो कॉन्सेप्ट क्या होगा, let's see कि आपने 15,300 को सेल किया था at the rate of 150 rupees पे, बट मार्केट नीचे होने की वजह से क्या हुआ, सॉरी मार्केट को, मार्केट क्या नीचे साइड में आने की वजह से क्या हो गया, 150 now it will become 70 rupees.
ठीक है। सो सेवेंटी रुपीज़ को क्या करना है ना कि अब तो आपको एटी रुपीज़ समथिंग यहाँ से आपको प्रॉफिट मिल रहा है जो आपने सेल किया था। सो, इसको क्या करना है, फटाक से प्रॉफिट बुक करना है, एग्जिट, ठीक है, द प्रॉफिट इस वाले 15,300 को, एंड अपने आप को शिफ्ट कर लेना है 15,200 या 15,100 and try to cover, let's see 150 rupees के आसपास में फिर से कवर्ड करना है एंड इसको सेल कर देना, ठीक है। अब जो हमारा एडजस्टमेंट नेट नेट पोजीशन हो गया वो क्या हो गया, Nifty का फ्यूचर कितना हो गया 15,000, ठीक है, एंड 15,200। मतलब अकॉर्डिंग टू क्या है कि अकॉर्डिंग टू द मोमेंट हमने अपने आप को शिफ्ट कर लिया 15,300 से 15,100 and now I have capture to 150 rupees. ऐसे करने से क्या है कि मैक्सिमम प्रीमियम को कवर कर पा रहे हैं एंड अकॉर्डिंग टू मार्केट हम अपने आप को शिफ्ट कर रहे हैं। So these are the main point on the adjustment basis, ठीक है। जितना मार्केट नीचे जाए हमें उस हिसाब से अपने स्ट्राइक्स को नीचे करते जाना है, ठीक है। फिर से 15,100 पे भी आ सकते हैं आप, 15,000 पे भी आ सकते हैं एंड 14,000 पे भी आ सकते हैं। एक टाइम ऐसा ज़रूर आएगा जब Nifty वहाँ का वहाँ रुकेगा या फिर थोड़ा सा वहाँ से अपसाइड की तरफ मूव करेगा एंड जो भी आपके लॉसेज हैं, जो फ्यूचर में लॉस हो रहे हैं, इट मे बी कि आप यहाँ से सारा कुछ कवर कर पाएँ। सो Adjustment पार्ट ये था कि हम अपने आप को नीचे की तरफ शिफ्ट करते जाएंगे जैसे जैसे मार्केट मूवमेंट करेगा डाउन साइड में। So these are the basics point, these are the things that I am wanting to share and hope आप सब मतलब आप सारी चीज़ आपको यहाँ पे समझ में आ पा रहा होगा। एंड अगर आपको थोड़ा भी कंफ्यूजन या किसी भी तरह का प्रॉब्लम है, आप you can WhatsApp me at the double eight zero four zero, ठीक है, थ्री एट सेवन एट फाइव, ठीक है। सो तब तक के लिए good bye and if you have any suggestion, anything else, you can comment me in the comment section and you can aware me about anything. So thank you, bye bye, meet on next video and discuss we will.